हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज हम SCERT की तरफ से दी जाने वाली Reading Campaign English की Worksheet 17 सॉल्व करेंगे, जो कि फिफ्थ फरवरी 2022 की है। बच्चों, ये Worksheet Class 4 के स्टूडेंट्स के लिए है। वर्कशीट की थीम है फन विद पोएम्स। यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पर आप अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए वर्कशीट सॉल्व करते हैं। Good morning dear children, let us meet Kittoo the kite. It loves to fly. Let us see where it goes today. Good morning प्यारे बच्चों, आओ किट्टू से मिलते हैं जो कि एक पतंग है, उसे उड़ना पसंद है। तो चलिए जानते हैं कि किट्टू नाम की पतंग उड़कर कहाँ जाती है। Bravo Kittoo, I am Kittoo the kite. Ravi tied me to a long thread and sent me into the sky. मैं किट्टू एक पतंग हूँ, रवि ने मुझे लंबे धागे से बांधा है और आकाश में भेजा है। आप देख सकते हैं चित्र में रवि नाम का लड़का पतंग को उड़ा रहा है। Up and up I went, ऊंची और ऊंची मैं गई। Up and up I went, ऊंची और ऊंची मैं गई। I was so happy, मैं बहुत खुश थी। I wagged my long tail to say hello to Ravi. मैंने अपनी लंबी पूंछ को इधर उधर लहराया रवि को हेलो कहने के लिए। वैग्ड होता है हिलाना। आपने डॉग्स टेल देखी होगी, जैसे डॉग अपने मालिक को देखकर अपनी पूंछ को हिलाता है। इसी तरह से आपने पतंग को देखा होगा, पतंग के नीचे जो पूंछ बंधी होती है वो स्काई में हिलती है, तो वैग्ड होता है हिलाना। I asked the birds if I could go higher. मैंने पक्षियों से पूछा कि क्या मैं ऊंची जा सकती हूँ। यस यस दे सेड, उन्होंने कहा हाँ हाँ जा सकती हो। So up and up I went, इसलिए मैं ऊंची और ऊंची गई। I asked the cloud if I could go higher. मैंने बादलों से पूछा कि क्या मैं ऊंची जा सकती हूँ। यस यस दे सेड, उन्होंने कहा हाँ हाँ। So up and up I went, इसलिए मैं और ऊंची और ऊंची गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। I asked the moon if I could go higher. मैंने मून चांद से पूछा कि क्या मैं और ऊंची जा सकती हूँ। यस यस इट सेड, उसने कहा हाँ हाँ। So up and up I went, इसलिए मैं ऊंची और ऊंची गई। I reached the sky. I asked the sky if I could go higher. No, no, it said, sky is the limit. मैंने स्काई से पूछा, आसमान से पूछा कि क्या मैं और ऊपर जा सकती हूँ, तो उसने कहा नहीं नहीं, स्काई तो लिमिट होती है, sky is the limit.
Will you be my friend? I asked the sky. क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? मैंने स्काई आसमान से पूछा। यस यस इट सेड. उसने कहा हाँ हाँ। Come back tomorrow and we shall play. कल आना और हम खेलेंगे। I took a big dive. Down and down I went. Down and down I went. मैंने एक नीचे की तरफ गोता लगाया और नीचे और नीचे मैं गई और नीचे और नीचे मैं गई। Ravi took me in his arms. Ravi ने मुझे अपनी आर्म्स में पकड़ लिया। And we went home happily. और हम घर चले गए खुशी खुशी। तो बच्चों, कैसी लगी पोएम आपको? मज़ा आया? Very good. चलिए अब पोएम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं। Whom do you think the kite will meet next? आपको क्या लगता है कि काइट नेक्स्ट किससे मिलेगी? तो यहाँ आंसर लिखेंगे, I think the kite will meet the sky next. Next question, how would Ravi and other things look from the sky? Draw your answer. तो आपको बताना है कि आसमान से रवि और बाकी चीज़ें कैसी लगेंगी। आपको अपना आंसर ड्रॉ करके बताना है। तो बच्चों, आप एक ड्राइंग करेंगे जिसमें आप आसमान से नीचे का दृश्य बनाएंगे। तो यह कार्य आप स्वयं करेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पिक बना दी है कि आसमान से नीचे धरती का व्यू कैसा आता है। Next question, if you could fly like a kite where would you go? अगर आप पतंग की तरह उड़ सकते तो आप कहाँ जाते? तो बताइए बच्चों, अगर आप भी पतंग की तरह उड़ सकते तो आप कहाँ जाते? इसका आंसर सभी बच्चे अपने शब्दों में लिखेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, if I could fly like a kite I would go to the forest. अगर मैं पतंग की तरह उड़ सकता तो मैं जंगल में जाता। आप यहाँ पर मून लिख सकते हैं, आप स्काई लिख सकते हैं, आप प्लैनेट्स भी लिख सकते हैं। इस तरह भी आप अपना आंसर लिख सकते हैं। If I could fly like a kite I would go to planets. मैं अलग-अलग ग्रहों पर जाता, ठीक है, इस तरह से। या if I could fly like a kite I would go to Jupiter. Jupiter ग्रह है एक, मैं वहाँ जुपिटर ग्रह पर जाता। तो आपके मन में जो आए आप वो यहाँ लिख सकते हैं। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.